नमस्कार दोस्तों, KK classes YouTube channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम मैथ का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक वर्गमूल और घनमूल लेकर आए हुए हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और बहुत सारे एग्जामों में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन डायरेक्ट भी पूछ लिया जाता है और इसका एप्लीकेशन भी पूछा जाता है। एप्लीकेशन का मतलब जैसे आप क्वेश्चन लगा रहे हो तो किसी न किसी स्टेप में वर्गमूल ज्ञात करना हो या घनमूल ज्ञात करना हो, ये अक्सर ही मिल जाता है, ठीक है। खासकर अगर आप देखें चक्रवृद्धि ब्याज में, चक्रवृद्धि ब्याज में अक्सर वर्गमूल और घनमूल की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है दोस्तों। अगर आप उसको बेसिक तरीके से लगाते हैं तो क्वेश्चन लगाने में या वर्गमूल घनमूल ज्ञात करने में बहुत ज़्यादा समय लग सकता है, ठीक है। लेकिन वो आपको कुछ ऐसे मेथड बताए जा रहे हैं जिसके माध्यम से आप दो तीन सेकंड के अंदर वर्गमूल आसानी से निकाल सकते हैं और घनमूल भी दो तीन सेकंड में ही निकाल सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अब देखिए, क्वेश्चन लगाने से पहले कुछ उसकी थ्योरी है, उस पर हम चर्चा कर लेते हैं, क्या थ्योरी है उसके बारे में आइए देख लेते हैं, ठीक है। देखिएगा, हमने यहाँ पर एक से लेकर दस तक की संख्याओं का वर्ग लिखा है, ठीक। जैसे एक का वर्ग हमने क्या लिखा है, एक लिखा है, दो का वर्ग चार लिखा गया, तीन का वर्ग नौ लिखा गया और चार का वर्ग सोलह है, पाँच का वर्ग पच्चीस लिखा है, छः का वर्ग छत्तीस, चार सात का वर्ग उनचास लिखा और आठ का वर्ग चौंसठ, नौ का वर्ग इक्यासी और दस का वर्ग सौ है, ठीक। ये क्यों लिखा गया है, बस ये आपको बताने के लिए किसी संख्या का इकाई अंक क्या रहने पर उसके वर्गमूल में इकाई अंक क्या आता है, ये बताना हमको, ठीक है। किसी भी संख्या का इकाई अंक एक से दस तक, एक दो तीन चार से लेकर के दस तक या जीरो तक, ठीक है, एक से लेकर नौ तक या जीरो, इसमें से कोई भी संख्या इकाई अंक के स्थान पर हो तो उसको वर्गमूल निकाला जाए तो उसके वर्गमूल में क्या इकाई अंक आ सकता है वो आपको बताना है, ठीक है। देखिए, अगर किसी संख्या का इकाई अंक एक है, इकाई अंक एक है, ठीक, देखिए यहाँ पर अब देखिए कोई संख्या ये लिखा गया, किसी संख्या ये कोई, ये सब संख्याएं हैं, इनका अगर वर्गमूल निकालना हो, इकाई अंक एक है, देखिए यहाँ पर क्या है, इकाई अंक एक है, ठीक। अगर किसी संख्या का इकाई अंक एक है तो वर्गमूल में या तो एक आएगा या तो नौ आएगा, क्योंकि एक का वर्गमूल एक होगा और इक्यासी का वर्गमूल क्या होगा, नौ होगा। अगर किसी संख्या के इकाई अंक एक है तो वर्गमूल निकालने पर या तो एक आता है या तो नौ आता है, ठीक। और अगर किसी संख्या का इकाई अंक चार है, देखिए यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार है, ठीक, तो वर्गमूल में या तो दो आएगा या तो क्या आएगा, आठ आएगा। और अगर इकाई अंक नौ है, यहाँ भी नौ है, तो वर्गमूल निकालने पर या तो तीन आएगा या तो क्या आएगा, सात आएगा। और अगर छः है इकाई अंक तो वर्गमूल निकालने पर या तो चार आएगा या तो छः आएगा। और अगर पाँच है तो वर्गमूल में क्या आएगा, पाँच ही आएगा, ठीक है दोस्तों। अगर किसी संख्या के लास्ट में जीरो है तो हमेशा वर्गमूल में क्या आता है, जीरो आता है, बशर्ते उसका जोड़ा बनना चाहिए। दो जीरो है तो एक जीरो आएगा, चार जीरो है तो दो जीरो आएगा, ठीक है दोस्तों। देखिए यहाँ पर मेन चीज़ क्या है, अब समझने वाली चीज़ ये है, किसी संख्या में जैसे हमने क्या किया ए, अब जैसे क्या कोई भी आप संख्या लिखेंगे, संख्या में इकाई स्थान पर क्या आ सकता है, इकाई स्थान पर एक से नौ तक कोई संख्या आ सकती है, जीरो आ सकता है, ठीक है। उसका हमने वर्ग किया, अब संख्या तो हमने वन डिजिट लेके चल, चले हैं यहाँ पर हम, ठीक है। इसका अगर हम वर्ग कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं इसके वर्ग में कहीं भी आपको दो नहीं दिखा, तीन नहीं दिखा, सात नहीं दिखा, आठ नहीं दिखा, यानी इसका अगर वर्ग किया गया एक से लेकर नौ तक या दस तक की संख्याओं का हमने वर्ग किया, वर्ग निकालने पर कहीं भी दो तीन सात आठ नहीं आया, देखिए कहीं भी दो नहीं आया, तीन नहीं आया, सात नहीं आया, आठ नहीं आया, ठीक है, दो तीन सात आठ यहाँ पर कहीं भी मिल नहीं रहा है, ठीक। इससे ये साबित हो रहा है कि किसी भी पूर्ण वर्गमूल, किसी भी संख्या का जिसका हमको पूर्ण वर्गमूल निकालना हो तो कभी भी दो तीन सात आठ नहीं आएगा। अगर किसी भी संख्या के इकाई अंक के स्थान पर दो हो, तीन हो, सात हो या आठ हो, किसी भी संख्या के इकाई स्थान पर अगर दो तीन सात आठ लिख दिया जाए तो उसका पूर्ण वर्गमूल नहीं निकलेगा। अगर निकलेगा तो क्या निकलेगा, दशमलव में आएगा, ठीक है, क्योंकि आपने यहाँ पर देखा कहीं भी आपको ये नहीं दिख रहा है, ठीक। मेन चीज़ आपको बस इतना याद रखने वाली चीज़ ये है, किसी भी संख्या के लास्ट में अगर ये डिजिट दिखे तो समझ लीजिएगा वर्गमूल नहीं निकलेगा। अगर निकलेगा तो किसमें निकलेगा, दशमलव में निकलेगा। याद रखिएगा दो तीन क्रम से है, दो के बाद तीन आएगा क्रम से, सात के बाद आठ आएगा क्रम से, दो तीन सात आठ, ठीक है। मेन चीज़ क्या है यहाँ पर से जो हमने जो बताया है इसको याद रखने वाली चीज़ ये है, ठीक, क्योंकि इसे आपको याद रखना पड़ेगा, ये मेन है, ये याद रहेगा तो सारे क्वेश्चन बिल्कुल इजी तरीके से लग जाएंगे, ठीक है। इससे हमारा कोई मतलब नहीं है, मेन ये समझिए आप इसको, इसको याद कैसे करेंगे, जो हमने भी बताया था किसी भी संख्या के लास्ट में एक हो, किसी भी संख्या चाहे वन डिजिट की हो चाहे कितने भी डिजिट की हो, ठीक है, अगर उसका वर्गमूल निकल सकता है तो किसी भी संख्या के लास्ट में एक हो तो हमेशा वर्गमूल में या तो एक आता है या तो नौ आता है। कैसे याद रखेंगे इसको देखिए, अगर किसी संख्या का इकाई अंक एक है और पूर्ण वर्गमूल उसका निकल सकता है तो निकलने पर क्या आएगा, या तो एक आएगा या तो नौ आएगा, एक आएगा या तो नौ आएगा, इनका योग दस होना चाहिए। याद रखिएगा एक में नौ जोड़ दिया जाए क्या आ जाएगा, दस आ जाएगा, योग दस होना चाहिए, ठीक है। यानी एक है तो या तो एक होगा, एक में क्या जोड़ दे दस हो जाए, नौ जोड़ देंगे दस हो जाएगा, तो यानी एक है या तो एक होगा या तो नौ होगा, योग क्या होना चाहिए, दस होना चाहिए, ठीक। और अगर लास्ट में चार है तो चार होने पर आप देखिए यहाँ पर चार है तो या तो दो होगा या तो आठ होगा। तो अगर किसी संख्या का, कोई भी संख्या जिसका पूर्ण वर्गमूल निकल सकता है, जैसे एक सौ चौवालीस है, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल बारह होता, बारह में दो आ गया, ठीक है। तो अगर किसी संख्या के लास्ट में इकाई अंक क्या है, चार है, और उसका वर्गमूल निकाला जाए तो वर्गमूल में या तो चार का आधा, चार का आधा दो, ठीक है, या तो चार का आधा दो आएगा या तो चार का दुगुना आठ आएगा। याद रखने के लिए है सब तरीका, ठीक है। चार का आधा याद रखिए, चार का आधा दो, या तो चार का आधा दो आएगा, या तो चार का दुगना आठ आएगा, ठीक है। योग आठ दो दस, योग आठ दो दस होना चाहिए, ठीक है। जैसे अभी चौंसठ है, चौंसठ का वर्गमूल अगर निकाला जाए, चौंसठ का वर्गमूल क्या आता है, आठ आता है, तो लास्ट में चार है तो आठ आ गया। जैसे अभी एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल बारह होता है, दो आ गया। तो अगर लास्ट में चार है दो ही डिजिट आएगा, या तो दो आएगा या तो ए, या तो आपका दो आ जाएगा या तो क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा। दो और आठ के अलावा कोई दूसरा नहीं आएगा, ठीक है। और अगर किसी संख्या का इकाई अंक पाँच है तो देखिए पाँच में हमेशा क्या आता है, पाँच ही आता है। कोई भी संख्या ऐसी है जिसका वर्गमूल निकल सकता है, ठीक है। अगर इकाई के स्थान पे पाँच है तो हमेशा क्या आएगा, पाँच ही आएगा, ठीक। आगे देखिए अगर छः है तो छः आएगा इकाई के स्थान पर, या तो चार आएगा, छः चार दस, योग दस होना चाहिए, इसको याद रखिएगा। छः है तो छः ही आएगा, ठीक है। और छः में क्या जोड़ दिया जाए दस हो जाए, चार जोड़ दिया जाए दस हो जाएगा, ठीक है। छः है तो छः याद रखिए, छः में क्या जोड़े दस हो जाएगा, चार, तो छः होगा और चार होगा। देख लीजिए अगर यहाँ पर इकाई के स्थान पर छः है, छः होने पर या तो चार आएगा या तो क्या आएगा, छः आएगा, ठीक है। और अगर नौ है, इसको कैसे याद रखेंगे अब, अगर इकाई स्थान पर नौ है और पूर्ण वर्गमूल निकल सकता है, नौ है तो या तो तीन होगा या तो क्या होगा, सात होगा। इकाई के स्थान पर अगर नौ है तो तीन कैसे याद रखेंगे, बस ऐसे याद रखिएगा, नौ का वर्गमूल तीन होता है, ऐसे माइंड में रखिए, नौ का वर्गमूल तीन याद रखने के लिए, ठीक, केवल याद रखने के लिए नौ का वर्गमूल तीन, या तो तीन होगा या तो तीन में क्या जोड़ दे दस हो जाएगा, सात जोड़ दिया जाए दस हो जाएगा, या तो तीन होगा या तो सात होगा। योगफल देखिए सात तीन दस होना चाहिए, यहाँ पर भी छः चार दस, यहाँ पर भी दस, हर जगह दस है, ठीक है। और अगर लास्ट में जीरो है तो जीरो ही आएगा, लेकिन पूर्ण वर्गमूल निकल सकता है, ठीक है, क्योंकि जीरो का मतलब डबल जीरो होना चाहिए, पेयर बनना चाहिए, डबल जीरो हो, वर्गमूल में जोड़ा बनाया जाता है, ठीक है, डबल जीरो हो तो निकलेगा, सिंगल जीरो बन जाएगा, फोर जीरो होगा टू जीरो बन जाएगा, ऐसे बन जाता है, ठीक है। ये दोस्तों हमारे ख्याल से आपको नियम समझ में आ गया होगा। और मेन चीज़ आप ये जानिएगा, इकाई के स्थान पर अगर कहीं दो दिखे, दो के बाद तीन आता है, तीन दिखे, सात दिखे, सात के बाद आठ आता है, ठीक है, दो तीन सात आठ दिखे तो ये समझ लीजिएगा उस संख्या का पूर्ण वर्गमूल नहीं निकलेगा, निकलेगा तो दशमलव में निकलेगा, ठीक है। ये हमारे नियम हो गए हैं। अब हम चलते हैं सीधे क्वेश्चन पे, ठीक है। आइए चलिए क्वेश्चन लगाया जाए, ठीक दोस्तों। चलिए जैसे हमने जो नियम बताया आपको अभी, देखिए यहाँ पर पाँच है, तो पाँच में क्या होता है, यहाँ पर दिया गया किसी भी संख्या के लास्ट में इकाई अंक अगर पाँच हो तो वर्गमूल में हमेशा पाँच ही आएगा, ये याद रखने वाली चीज़ है, ठीक है। पाँच है तो पाँच ही आएगा। एक चीज़ और जानते हैं आप लोग, वर्गमूल निकालते समय जोड़ा बनाया जाता है। जोड़ा कैसे बनता है, किसी भी संख्या का अगर वर्गमूल निकालना है, जैसे इसका एक बेसिक तरीका आप लोग जानते हैं जो बेसिक तरीका क्या होता है, जैसे 625 का आपको वर्गमूल निकालना है तो आप कैसे निकालेंगे, तो ये आप ऐसे दशमलव के इधर जोड़ा बनता है ऐसे, और दशमलव के इधर जोड़ा बनता है, ऐसे जोड़ा बनाया जाता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर जैसे संख्या दिया गया दशमलव यहाँ माना जाता है हमेशा, इधर जोड़ा बनाया जाता है, ठीक है। जोड़ा बनाने के बाद वर्गमूल निकाला जाता है। तो जैसे यहाँ पर अब बेसिक से एक बार हम बता दे रहे हैं, 625 का वर्गमूल निकालना है, बेसिक तरीके से कैसे निकालेंगे। 625 में हम क्या करेंगे, पहले यहाँ पर देखेंगे किसी संख्या का वर्ग करिए जो 6 के अंदर हो, 6 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो किस संख्या का वर्ग किया जाए, 2 का वर्ग, तो यहाँ पर 2 लिखा जाएगा, 2 का वर्ग कितना जाएगा, 4 आ जाएगा, ठीक। इसमें से घटाया जाएगा, 2 उतारेंगे हम, 2 5, एक साथ पूरा जोड़ा उतरता है। इसके बाद 2 ला के इसमें जोड़ देते हैं, बेसिक तरीका यही है, 4 हो जाएगा। अब ये देखा जाएगा यहाँ पर किस संख्या कितना बार इसमें ले जाया जाए, और वो जितनी बार जाएगा वो संख्या यहाँ लिखा भी जाता है, ठीक है। जैसे मान लेते हैं अब 4 का पहाड़ा देखिए कितनी बार जाएगा, 22 में, चार पंचे बीस, पाँच बार संभावना है जाने की, ठीक है। तो अगर यहाँ पर 5 बार जा रहा है तो चार पंचे बीस, यहाँ 5 लिखिएगा आप, यहाँ भी 5 लिखिएगा आप, ठीक है। 5 का 5 में गुणा करेंगे, पाँच में पच्चीस, दो हो गया, पाँच चौक बीस, दो बाईस की, ठीक है। तो यहाँ से जो वर्गमूल आ गया इसका 25 आ गया। तो ये इसका क्या है, बेसिक तरीका है लगाने का, ठीक है। एक छोटी सी संख्या पे देखिए कितना टाइम लग गया वर्गमूल निकालने में हमको, ठीक है। बस आपको ये बताना चाहते थे कि वर्गमूल में क्या जोड़ा बनाया जाता है, किस तरफ से बनाया जाता है जोड़ा, इधर से, ठीक, दाहिनी तरफ से जोड़ा बनाते चलते हैं, जो छूट जाता है उसको छोड़ दिया जाता है। ये चीज़ जानिएगा, वर्गमूल बन, वर्गमूल में जोड़ा बनाने के बाद ही हम लगाते हैं, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हम क्वेश्चन पे चर्चा करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन जो दिया गया आपका, चलिए ठीक, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आइए देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हमने कहा इसमें जोड़ा बनाएंगे, ठीक, ऐसे जोड़ा हमने बना लिया। अब यहाँ पर आपको पता है जोड़ा बनाने के बाद ये जो हमारे नियम दिए गए हैं इकाई अंक के लिए, ये इकाई अंक, इकाई अंक अर्थात 1 4 5 6 9 0 कोई होगा तो वर्गमूल निकालने में क्या आएगा ये बताया गया है। बाकी 2 3 7 8 याद रखिएगा, पूर्ण वर्गमूल नहीं निकलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर अगर इकाई अंक 5 है तो आपको पता है हमेशा 5 ही होगा, ठीक। इकाई अंक अगर 5 है तो वर्गमूल में 5 ही आएगा। इधर हो गया 25 से नहीं मतलब बचा हमारा 6। अब हमको ये देखना होगा 6 में किसका पूर्ण वर्ग जाएगा। हम जो भी आपको बता रहे हैं क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, ये ऐसे प्रश्नों के लिए है जिसका पूर्ण वर्गमूल निकल सकता है और उसको आप विद इन 1-2 सेकेंड में निकालना चाहते हैं, ऐसे क्वेश्चनों का ये मेथड आपको बताया जा रहा है, ठीक है दोस्तों। चलिए यहाँ पर 25 में हमने कहा 25 में 5 का 5 ही होगा, 6 में किसका वर्ग जाएगा, 6 में किसका पूर्ण वर्ग जाएगा, मतलब किस संख्या का वर्ग किया जाए, 6 के अंदर ही रहे या तो 6 रहे, 6 के अंदर रहे, 6 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर हम 2 का वर्ग करेंगे, 2 दूनी 4, यानी 2 का वर्ग जाएगा 4, और 3 का वर्ग करेंगे 9, ज़्यादा हो जाएगा, यानी 6 के अंदर कौन सी पूर्ण वर्ग संख्या का वर्ग जाएगा, 2 का वर्ग जाएगा। तो ये इसका उत्तर हो गया, ठीक है।
इस क्वेश्चन का उत्तर कितना आ जाएगा? पच्चीस आ जाएगा, यानी छः सौ पच्चीस का वर्गमूल क्या आएगा? पच्चीस आएगा। ठीक है दोस्तों, समझ में आया होगा। चलिए यहाँ पर देखते हैं, देखिए फिर यहाँ पर पाँच है, जोड़ा बनाया गया ना, जोड़ा बनाने के बाद पाँच में क्या आएगा? पाँच ही आएगा, ठीक है, पाँच हो गया, ठीक है। देखिए इसके बाद आपको ये देखना है कि बीस, बीस में देखना है किसका बढ़ जाएगा, बीस में किसका पूर्ण बढ़ जाएगा। अब बीस में करेंगे हम चार चौक सोलह, चार का बढ़ जाएगा, पाँच का वर्ग करेंगे पच्चीस ज़्यादा हो जाएगा, तो चार का बढ़ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या आ जाएगा? पैंतालीस आ जाएगा, ठीक है। इसका उत्तर कितना आ जाएगा? पैंतालीस, क्योंकि बीस में किसका वर्ग जाएगा? चार का वर्ग ही जाएगा, पाँच का वर्ग ज़्यादा हो जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए पच्चीस, पच्चीस में पाँच हो जाएगा, तीस में किसका वर्ग जाएगा? तीस में पाँच से पच्चीस, पाँच का जाएगा, छः छः छत्तीस ज़्यादा हो जाएगा, पाँच का जाएगा, ठीक। इसका वर्गमूल कितना जाएगा? पचपन आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसको देखते हैं, इसमें भी पाँच ही रहेगा, नब्बे में किसका बढ़ जाएगा? नब्बे में आठ नौ चौंसठ कम है, और आगे जाइए नौ नौ इक्यासी, ठीक है, नौ नौ इक्यासी उसके आसपास पहुंच रहे हैं, दस धाम सौ ज़्यादा हो जाएगा, अगर दस करेंगे दस धाम सौ ज़्यादा हो जाएगा, नौ नौ इक्यासी नौ जाएगा, ठीक। चलिए इसके बाद आगे देखते हैं, फिर यहाँ पर जोड़ा बनाएंगे हम, पच्चीस में पाँच ही रहेगा। अब देखिए केवल दो डिजिट पकड़िएगा, जोड़ा बनाते समय दो पकड़ लीजिए, पच्चीस में पाँच हो गया, इसके बाद जो बचा है उसको एक साथ हम देखेंगे, एक सौ दस को एक साथ देखेंगे हम, ठीक है। एक सौ दस में किसका जाएगा वो एक साथ देखना, बार बार जोड़ा नहीं बनाना है। पच्चीस हो गया, अब एक सौ दस में देखेंगे किसका वर्ग जाएगा। एक सौ दस में हम क्या करेंगे, दस दहा में सौ, ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस, ग्यारह का ज़्यादा हो जाएगा, ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस होता है, लेकिन दस दहा में सौ दस का जाएगा, ठीक है। यानी इसका वर्गमूल कितना आ जाएगा? एक सौ पाँच आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसको देखते हैं, यहाँ पर देखिएगा पच्चीस, पच्चीस में पाँच आएगा, ठीक। इसके बाद आपका एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस में देखिए किसका वर्ग जाएगा, एक सौ बत्तीस में ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस होता है, बारह बारह में एक सौ चौवालीस, बारह का ज़्यादा हो जाएगा, बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस होता है। देखिए कम से कम वर्ग वगैरह आप जो है मैक्सिमम याद रखिएगा कुछ, ठीक है, पंद्रह बीस तक, बीस उस तक वर्ग याद रखिए, सबको लगभग याद रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कहा ग्यारह का वर्ग एक सौ इक्कीस होगा, बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस होगा, बारह का ज़्यादा हो जाएगा, किसका जाएगा? ग्यारह का जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ग्यारह, ठीक, अर्थात इसका वर्गमूल कितना आ जाएगा? एक सौ पंद्रह आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसको देखते हैं, यहाँ पर फिर जोड़ा बनाएंगे तो पच्चीस में इकाई अंक पाँच, पाँच ही होगा, एक सौ छप्पन में किसका जाएगा? बारह बारह में एक सौ चौवालीस होता है, ठीक है, बारह बारह में एक सौ चौवालीस होता है। अगर हम तेरह करेंगे, तेरह तेरह में एक सौ उनहत्तर हो जाएगा, एक सौ उनहत्तर ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, यानी बारह का जाएगा। यहाँ पर हो जाएगा इसका बारह और इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा? एक सौ पच्चीस हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए इसमें देखते हैं, पच्चीस में यहाँ पर क्या हो जाएगा? पाँच, ठीक, पच्चीस का पाँच हो जाएगा। एक सौ बयासी में किसका वर्ग जाएगा? तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर होता है, चौदह का वर्ग करेंगे, चौदह का वर्ग एक सौ छियानवे हो जाएगा, ठीक है। तो चौदह का वर्ग करेंगे एक सौ छियानवे हो जाएगा, चौदह का तो ज़्यादा हो जाएगा, तेरह का जाएगा, तेरह तेरह में एक सौ उनहत्तर, तेरह का जाएगा, ठीक।
यानी यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक सौ पैंतीस हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए इसको देखते हैं, यहाँ पर पाँच हो जाएगा, ठीक। इसके बाद दो सौ दस, दो सौ दस में किसका वर्ग जाएगा, चौदह का वर्ग, चौदह का वर्ग एक सौ छियानवे होता है, पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस होता है, पंद्रह का दो सौ पच्चीस, पंद्रह का हो जाएगा ज़्यादा, चौदह का जाएगा, ठीक। चौदह का वर्ग एक सौ छियानवे होता है, चौदह, यानी इसका वर्गमूल कितना हो जाएगा, एक सौ पैंतालीस। इसको देखते हैं, देखिए वर्ग कम से कम बीस तक याद कर लीजिएगा आप लोग, ठीक है। वर्ग भी हम बता देंगे आगे, वर्ग निकालने का तरीका भी होता है, उस पर भी हम चर्चा कर देंगे किसी वीडियो में, ठीक। एक से लेकर एक सौ पंद्रह तक की संख्याओं का वर्ग निकालना आपको हम बता देंगे कैसे वर्ग निकालते हैं, वो भी एक आध दो सेकंड के अंदर डायरेक्ट वर्ग निकालना, ठीक, उस पर भी हम चर्चा कर देंगे किसी अगले वीडियो में, ठीक है दोस्तों। चलिए देखते हैं, यहाँ पर पच्चीस का पाँच हो जाएगा, ठीक। इसके बाद दो सौ चालीस, दो सौ चालीस में किसका वर्ग जाएगा, पंद्रह पंद्रह हम दो सौ पच्चीस होता है, सोलह सोलह हम दो सौ छप्पन, सोलह का ज़्यादा हो जाएगा, पंद्रह पंद्रह हम दो सौ पच्चीस, पंद्रह जाएगा यहाँ पर, ठीक है, ये हो जाएगा एक सौ पचपन। चलिए इसको देखते हैं, यहाँ पर पच्चीस में पाँच हो जाएगा, दो सौ बहत्तर में देखिएगा। अब यहाँ पर पंद्रह का देखा जाए तो पंद्रह पंद्रह हम दो सौ पच्चीस होता है, ठीक है, सोलह सोलह हम कितना हो जाएगा, सोलह का वर्ग दो सौ छप्पन होता है, सत्रह का वर्ग दो सौ नवासी होता है, सत्रह का वर्ग ज़्यादा हो जाएगा, दो सौ नवासी हो जाएगा, ठीक है, तो सोलह का बढ़ जाएगा, सोलह सोलह हम दो सौ छप्पन होता है, तो यहाँ पर सोलह हो जाएगा, ठीक, सत्रह का तो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक, सत्रह का दो सौ नवासी होता है, तो यहाँ पर एक सौ पैंसठ आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। देखिए यहाँ पर क्या है, अब आपको जैसे फाइव डिजिट तक संख्याएं दी गई हैं, इकाई अंक पाँच हो तो बिल्कुल ईजी है निकालना, बिल्कुल ही आप समझ गए होंगे दोस्तों कि जिसका इकाई अंक पाँच हो निकालना बिल्कुल आसान है। आप क्या करिएगा, आप दाहिनी तरफ से जोड़ा बना लीजिएगा, पाँच है तो सीधे पाँच लिखिएगा, बिल्कुल कुछ विचार नहीं करना है। इसके बाद जो डिजिट बचता है उसमें देखेंगे किस संख्या का पूर्ण वर्ग जाएगा, उस डिजिट के अंदर रहना चाहिए, जो बचा हुआ है उसके अंदर होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक, बस इतने करना है और कुछ भी नहीं करना है जिसका इकाई अंक पाँच हो। हमारे ख्याल से बिल्कुल सबको समझ में आया होगा, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं हुई होगी, ठीक है दोस्तों। चलिए अब यहाँ पर जो है, यहाँ पर थोड़ा सा अब आपको समझना है, क्योंकि अब यहाँ पर डिजिट सब चेंज हो गए, फाइव नहीं है, किसी में अलग अलग डिजिट दिया गया, ठीक है। चलिए इसको देखिए कैसे लगाया जाएगा, ये आप समझिएगा। इसमें भी वही जोड़ा बनाएंगे हम, ठीक, चलिए इसमें भी जोड़ा बना दिया जाएगा, ठीक है। अब जोड़ा बनाने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, अब जैसे यहाँ पर तो नौ है तो नौ का क्या होता है वर्गमूल, नौ का वर्गमूल हमने बताया दो होता है, नौ का वर्गमूल निकाला जाए। अब देखिए जैसे यहाँ उनचास है, उनचास में हमने कहा नौ है तो नौ में या तो इसका वर्गमूल तीन होता है या तो तीन में क्या जोड़ दिया जाए, सात दस हो जाएगा। याद रखिएगा दोस्तों, अभी हमने बताया अगर किसी संख्या का इकाई अंक नौ हो याद रखने के लिए तो नौ का वर्गमूल तीन याद रखिएगा, या तो तीन होगा, तीन में क्या जोड़ दे दस हो जाए सात, तो या तो तीन होगा या तो सात होगा, ठीक है, या तो तीन या तो सात होगा। अब यहाँ पर तीन होगा कि सात होगा ये देखना पड़ेगा, हमको तीन लिखना है कि सात लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं बत्तीस। अब पहले बत्तीस में देखिएगा, बत्तीस में किसका वर्ग जाने वाला है, पूर्ण वर्ग। बत्तीस में अगर हम पाँच का वर्ग करते हैं तो पच्चीस आएगा, छः का वर्ग करेंगे छत्तीस, तो छः का हो जाएगा ज़्यादा, जाएगा किसका, पाँच का वर्ग जाएगा, ठीक है।
बत्तीस में पाँच का वर्ग जाएगा। चलिए यहाँ तो अब पाँच हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर हम तीन लिखें कि सात लिखें, ये विचार करने वाली चीज़ है। ये आप समझिएगा कैसे इसको लिखा जाएगा, थोड़ा सा अच्छे समझ लीजिए। तो यहाँ पर जैसे क्या करते हैं हम, इसका जो वर्गमूल आया पाँच, इसमें किसका वर्ग गया, पाँच का वर्ग गया। हम अपनी तरफ से क्या करेंगे, पाँच में अपनी तरफ से पाँच में एक जोड़कर छः से गुणा कर देंगे। ये हमेशा ऐसा आपको करना रहेगा। जैसे यहाँ पर जो भी आएगा, अगर पाँच आएगा पाँच में छः से गुणा करेंगे, छः आएगा तो सात से गुणा करेंगे, सात आएगा तो आठ से गुणा करेंगे, आठ आएगा तो नौ से गुणा करेंगे, ठीक है। मतलब एक अतिरिक्त संख्या जोड़कर गुणा करना है, ये पहले आपको करना, ठीक है। जैसे यहाँ पर पाँच है, पाँच में हम छः से गुणा कर देंगे, पाँच छः तीस आया। अब जो तीस आया है इसको हम कंपेयर करेंगे इससे, ठीक। अगर ये तीस जो आया है उससे ये बड़ा है, तीस से ये बड़ा है तो इसका बड़ा वाला मान लेंगे। अगर इससे तीस से ये छोटा होता तो इसका छोटा वाला मान लेते, ठीक। इतना करना है। तो हमेशा पाँच है तो छः से गुणा, छः है तो सात से गुणा, ये करेंगे। गुणा करने के बाद जो आया है उसको इससे कंपेयर करेंगे इन दोनों में। अगर ये इससे बड़ा आया, अब भाई ये बड़ा है तो इसकी वैल्यू भी बड़ी ली जाएगी, क्योंकि ये तीस है, ये बत्तीस है, तो बत्तीस है, इससे अगर बड़ा है तो बड़ी वैल्यू, तो बड़ी वैल्यू क्या है, सात है, सात लिया, यानी सत्तावन इसका वर्गमूल हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। और अगर कहीं ये अट्ठाईस होता, तीस से छोटा होता अट्ठाईस, तो इसको हम छोटा वाला मान लेते हैं, तीन लेते हैं, ठीक। क्लियर हो गया होगा सबको, यही करना है, ठीक है दोस्तों। चलिए इसमें देखते हैं चार, अब हमने बताया चार अगर है तो याद रखिएगा चार का आधा करिएगा दो होता है, चार का दुगना करिएगा आठ होता है, या तो दो होगा या तो आठ होगा, ठीक है, ये होगा। चार है तो चार का आधा या तो दो होगा या तो चार का दुगना आठ होगा, ये हो सकता है, या तो दो हो सकता है या तो आठ हो सकता है इकाई के स्थान पर। अब हमको ये देखना है सेवेंटी सेवन में किसका वर्ग जाने वाला है। अगर हम बात करें आठ का वर्ग तो आठ का वर्ग आठ नहीं चौंसठ होता है, और अगर हम बात करें नौ का वर्ग, नौ नौ इक्यासी ज़्यादा हो जाएगा नौ का वर्ग, यानी सतहत्तर में किसका वर्ग जाएगा, आठ का वर्ग जाएगा, ठीक है, यानी यहाँ पर आठ का वर्ग जाएगा, ठीक। अब इसके बाद हम अगले स्टेप में क्या करते हैं, हमने बताया है आठ है तो आठ में एक संख्या जोड़िएगा, आठ में एक जोड़िएगा नौ आ जाएगा, आठ में नौ का गुणा करते हैं, ठीक, हमने नौ का गुणा कर दिया, नौ का गुणा करने पर क्या आएगा, बहत्तर आएगा, ठीक, ये बहत्तर आ गया। अब आपको ये देखना है बहत्तर से ये क्या है, बड़ा है कि छोटा है, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पर जो बहत्तर आया है, बहत्तर से ये सतहत्तर बड़ी संख्या है, जब बड़ी संख्या है तो इसी का हम मान लेना हमको, जब ये ये संख्या इससे बड़ी हो तो इसका बड़ा वाला मान यानी कितना आएगा, अट्ठासी, तो इसका वर्गमूल क्या आ जाएगा, अट्ठासी आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं हम। चलिए इसमें क्या है, फिर वही चार है, चार का आधा या तो चार का दुगना, ये होगा वर्गमूल निकालने पर। दस में किसका बढ़ जाएगा, दस में किसका, दस में किसका बढ़ जाएगा, तीन त्रिक का नौ, तीन का बढ़ जाएगा, चार का बढ़ सोलह ज़्यादा हो जाएगा, तो दस में जाएगा तीन का वर्ग, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, तीन में चार से गुणा करेंगे। अब देखिए डायरेक्ट लिख नहीं रहे हैं, ठीक है, यहाँ बता रहे हैं तीन में किससे गुणा करना है, चार से गुणा करना है। अगर जब हम तीन में चार का गुणा करेंगे, चार तीन बारह हो जाएगा, ये अर्थात बारह बन जाएगा, ये बारह होगा, ये दस होगा, दिखा दे रहे हैं। हम तीन में गुणा करेंगे किससे, एक संख्या जोड़ करके चार से, बारह हो जाएगा, ठीक। अब अगर ये बारह हो गया, ये ठीक है, ये बारह हो गया है, जब ये क्या है, दस है। अब यहाँ कंपेयर करना दोनों बड़ा कौन है, ये बारह है, ये दस है, दस क्या है, बारह से छोटा है, ठीक है, दस बारह से छोटा है। अगर ये दस छोटा है तो इसका कौन सा मान लिया जाएगा, छोटा वाला मान लिया जाएगा, ठीक है, यानी यहाँ पर क्या लिया जाएगा, बत्तीस ले लिया जाएगा, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें एक दिया गया, ठीक है, एक का क्या होता है, या तो एक का एक होता है और एक में हम क्या जोड़ दें, नौ, दस हो जाएगा, याद रखिएगा इसको, ठीक है। तो यहाँ पर एक में क्या होता है, या तो एक में एक होता है या एक में हम क्या जोड़ दें, दस हो जाए, नौ, तो एक में एक होगा या तो नौ होगा, ठीक है, ये होगा। अब यहाँ पर ये तो जोड़ा बन गया, यहाँ पे हम पचास में देखते हैं, पचास में किसका बढ़ जाएगा, सात का जाएगा, सात से उनचास हो जाएगा, आगे ज़्यादा हो जाएगा, ठीक, आठ का वर्ग, सात का वर्ग उनचास होता है, आठ का वर्ग चौंसठ ज़्यादा हो जाएगा, तो पचास में किसका जाएगा, सात का वर्ग जाएगा, ठीक है। अब हम सात में क्या करेंगे, सात में किस गुणा करेंगे, आठ से गुणा करेंगे, सातों अठे छप्पन, ये बनेगा छप्पन, ये है पचास, ये छोटा है तो इसका छोटा वाला मान ले लिया जाएगा, यानी कितना हो जाएगा इसका वर्गमूल, इकहत्तर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, समझ गए होंगे आप लोग। पचास में किसका बढ़ जाएगा, सात का बढ़ जाएगा, सात में किससे गुणा करना है, आठ से गुणा करना है, आठ सते छप्पन, ये बनेगा छप्पन, जबकि ये क्या है, पचास है, पचास है तो इससे छप्पन से पचास छोटा है तो इसका छोटा वाला मान एक हो जाएगा, ठीक। चलिए इसमें देखते हैं छः में, अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, छः का या तो छः होता है, छः में क्या जोड़ दिया जाए, चार, दस हो जाएगा, तो छः का या तो छः होगा या तो चार होगा। देखिए दोस्तों क्वेश्चन जो आपको बताए जा रहे हैं, ठीक है, बिल्कुल ही आसान तरीके आपको लग भी रहे होंगे, आसान है भी, ठीक है। एक दो बार वीडियो अगर आप और देख लेंगे, जैसे एक बार पूरा कंप्लीट देखने के बाद फिर एक बार देख लेंगे, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट क्लियर क्लियर हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, ठीक है दोस्तों। बाकी आप देखिए क्वेश्चन आपको समझ में आ रहा होगा तो आप अवश्य ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, और इसे शेयर भी कर दीजिएगा, और चैनल को आप लोग अवश्य ही सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसी बहुत सारे इंटरेस्टिंग जो ट्रिक्स हैं ये पाने के लिए अगर आप चाहते हैं आपको मिलता रहे नोटिफिकेशन आगे भी, तो आप अवश्य ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए यहाँ पर क्या है, छः का हमने बोला या तो छः का छः होगा, या तो छः में क्या जोड़ दिया जाए चार दस, या तो छः होगा या तो चार होगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, तिहत्तर को हम देखते हैं, तिहत्तर में किसका बढ़ जाएगा। तिहत्तर में अगर आठ का वर्ग करें, आठ अठाई चौंसठ, आठ का वर्ग करेंगे चौंसठ होगा, नौ का वर्ग क्या हो जाएगा, नौ नौ इक्यासी, तो नौ का वर्ग हो जाएगा ज़्यादा, यानी तिहत्तर में किसका वर्ग जाएगा, आठ का जाएगा, आठ अठाई चौंसठ, यानी यहाँ पर किसका जाएगा, आठ का जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद देखिए आठ में हम क्या करते हैं, आठ में गुणा करते हैं किससे, नौ से, नौ अठे बहत्तर होगा, ये होगा बहत्तर, ये होगा तिहत्तर, तिहत्तर है बड़ा है, इसका तो बड़ा वाला मान लेंगे, बड़ा वाला मान कितना हो जाएगा, छियासी हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, समझ पाए होंगे इसको। आठ में गुणा करेंगे किससे, नौ से, ठीक, नौ अठे बहत्तर हो जाएगा, ये बनेगा बहत्तर, ये है तिहत्तर, तिहत्तर बड़ा है किससे, बहत्तर से, जब ये बड़ा है तो इसका बड़ा वाला मान, बड़ा वाला मान क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें क्या है, इसमें जो आपका है या तो यहाँ पर एक होगा, ठीक, या तो यहाँ पर एक होगा, या तो यहाँ पर क्या होगा, नौ होगा, ये चीज़ है, या तो एक होता है या तो नौ होता है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर ये देखना है कि इसके वर्गमूल में एक आएगा कि नौ आएगा, तो हम क्या करते हैं, इसमें अट्ठानवे में किसका बढ़ जाएगा, नौ नौ इक्यासी, नौ का जाएगा, दस धाम सौ ज़्यादा हो जाएगा तो नौ का जाएगा, ठीक, तो इसमें नौ हो गया, नौ नौ इक्यासी, नौ में किससे गुणा करना हमको, नौ में दस से गुणा करना है, ठीक है, दस से गुणा करेंगे नब्बे बन जाएगा। अब ये बनेगा नब्बे, ये नब्बे बन जाएगा, दस से गुणा करेंगे नब्बे बन जाएगा, ये अट्ठानवे है तो नब्बे से अट्ठानवे बड़ा होगा, जिसका कौन सा मान लेंगे, बड़ा वाला मान, ठीक है, बड़ा वाला मान यानी कितना जाएगा, नाइन्टी नाइन, नौ, यानी इसका वर्गमूल कितना जाएगा, नाइन्टी नाइन हो जाएगा। समझ गए होंगे दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन में देखिए, इसमें भी फिर हम जोड़ा बनाएंगे, छः, छः का क्या होता है, तो छः होता है, छः में क्या जोड़ दे, दस हो जाए चार, ठीक, देखिए आपको धीरे धीरे याद हो गया होगा, ठीक है, छः में क्या जोड़ते हैं, दस होने के लिए चार जोड़ते हैं। अब इसके बाद हम देखेंगे बानवे, बानवे में किसका वर्ग जाएगा, बानवे में वही नौ का जाएगा, नौ नौ इक्यासी, दस का तो ज़्यादा हो जाएगा, दस धाम सौ, नौ का जाएगा, ठीक है। इसके बाद नौ में हम गुणा करेंगे किससे, दस से गुणा करेंगे, नौ दहा में नब्बे, अर्थात ये नब्बे बनेगा, ये नब्बे बनेगा, ये बानवे है, बानवे बड़ा है तो इसका बड़ा वाला मान, बड़ा वाला मान क्या आ जाएगा, छः, यानी छियानवे हो जाएगा, ठीक है। इसमें देखते हैं, अब इसमें क्या होता है, नौ का वर्गमूल या तो तीन होता है, तीन में क्या जोड़ दे, दस होने के लिए सात जोड़ दिया जाए, ठीक है, ये बन जाएगा। अब यहाँ पर पचहत्तर में किसका बढ़ जाएगा, पचहत्तर में आठ ढाई चौंसठ का जाएगा, आठ का वर्ग चौंसठ होता है, नौ का वर्ग इक्यासी ज़्यादा हो जाएगा, आठ का जाएगा, ठीक है, यानी यहाँ पे आठ हो जाएगा। आठ में किससे गुणा करना है, नौ से गुणा करना है। नौ से गुणा करेंगे तो नौ का गुणा आठ नौ बहत्तर बन हो जाएगा, तो ये बहत्तर बनेगा, ये क्या पचहत्तर है, ठीक, यहाँ पर नौ का गुणा करेंगे ये बहत्तर होगा, ये पचहत्तर है, पचहत्तर बड़ा है तो इसका बड़ा वाला मान कितना आ जाएगा, सात आ जाएगा, ठीक है। चलिए इसको देख लेते हैं। चार में हमने बताया चार का आधा दो होता है, चार का दुगना आठ होता है, ठीक। अब साठ में देखते हैं, साठ में किसका बढ़ जाएगा, आठ नाई चौंसठ, आठ का तो ज़्यादा हो जाएगा, यानी सात का जाएगा, सात से उनचास, चलिए यहाँ पर सात हो जाएगा। सात में किससे गुणा करेंगे हम, आठ से गुणा करेंगे, ठीक है, आठ से गुणा करते हैं, आठ से गुणा करेंगे, आठ सते छप्पन, ये क्या बनेगा, छप्पन बनेगा। ये छप्पन है, ये क्या है, साठ है, तो छप्पन से साठ क्या है, बड़ा है, जब बड़ा है तो इसका बड़ा वाला मान, तो बड़ा वाला मान क्या आ जाएगा, आठ, ठीक, ये बन जाएगा सेवेंटी एट, इसका वर्गमूल हो जाएगा, ठीक दोस्तों। चलिए इसको देखते हैं हम, इसमें भी क्या है, छः का या तो छः होता है, छः में क्या जोड़ दे दस हो जाए, चार जोड़ दे दस हो जाए, ठीक है। अब बारह में किसका वर्ग जाएगा, बारह में जाएगा तीन का वर्ग, तीन त्रिक का नौ, चार का वर्ग सोलह हो जाएगा ज़्यादा, यानी किसका जाएगा, तीन का जाएगा, ठीक। इसके बाद हम क्या करते हैं, तीन में किससे गुणा करते हैं, चार से, तीन में हम चार से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, बारह आएगा, ये भी बारह, ये भी बारह, दोनों बराबर हो गया, ठीक है, दोनों इस बार बराबर हो गया। अब बराबर होने पर क्या होता है, देखिए बराबर होने पर बड़ा मान, ठीक, अभी दोनों सेम हो गया है, सेम होने पर बड़ा वाला मान लिया जाएगा। तो याद रखिएगा बराबर बा बराबर, ठीक है, बराबर में बा आ रहा है और बा से बड़ा मान, ऐसे माइंड में सेट कर लीजिए, ठीक है, बराबर होने पर बड़ा मान लिया जाएगा। तो अगर दोनों बराबर हो गया, ये भी बारह, ये भी बारह, तो इसका हम बड़ा वाला मान लेंगे, बड़ा वाला मान क्या आएगा, छः, यानी इसका वर्गमूल कितना आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन आपका ये दिया गया है, इसमें क्या करना हमको, छः का क्या हो जाएगा, छः का छः हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। छः में क्या जोड़ दे दस हो जाए चार, ऊपर बताया गया आपको। इक्कीस में किसका बढ़ जाएगा, इक्कीस में किसका जाएगा, चार का जाएगा, चार चौक सोलह, चार का जाएगा, पाँच से पच्चीस ज़्यादा हो जाएगा। चार में किससे गुणा करते हैं हम, पाँच से गुणा करते हैं, एक संख्या जोड़ करके गुणा करेंगे, चार में पाँच से गुणा करेंगे बीस होगा, ये बनेगा बीस, ये है इक्कीस, तो बीस से इक्कीस बड़ा है, बड़ा है तो बड़ा वाला मान, बड़ा वाला मान क्या आ जाएगा, छः आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें नौ है, ठीक है, तो नौ में क्या होता है, नौ का वर्गमूल या तो तीन होता है, तीन में क्या जोड़ दे दस हो जाए सात, याद रखिएगा नौ में नौ का वर्गमूल याद रखिए तीन होगा, या तो हम इसमें क्या जोड़ दें, तीन में दस होने के लिए सात जोड़ दें, तीन हो गया तो सात होगा। अब देखिए उनतालीस में, उनतालीस में किसका जाएगा, छः छः छत्तीस, छः का जाएगा, ठीक है। और छः में गुणा करेंगे हम किससे, सात से गुणा करेंगे, सात का गुणा करेंगे तो सात छः बयालीस होगा, अगर हम सात का गुणा करें तो ये बयालीस होगा, ठीक।
ये सात छक बयालीस बनेगा, जबकि उनतालीस है, उनतालीस बयालीस से छोटा है तो इसका छोटा वाला मान लेंगे, यानी कितना हो जाएगा तिरसठ इसका वर्गमूल, ठीक है। चलिए इसको देख लेते हैं, इसमें क्या हो जाएगा, इसमें या तो देखिए छः होगा, या तो छः में क्या जोड़ दे दस चार, ऊपर भी मिला था। चौवन में देखिए किसका जाएगा, सात से उनचास, सात का जाएगा, ठीक है। सात में गुणा करेंगे किससे, आठ से, आठ से गुणा करेंगे आठ सते छप्पन, आठ से गुणा करेंगे तो आठ सते छप्पन, ठीक है। ये बनेगा कितना, आठ सते छप्पन बनेगा, ये छप्पन है जबकि ये क्या है चौवन है, तो छप्पन से चौवन छोटा है, जब छोटा है तो इसका छोटा वाला मान लेंगे, यानी कितना ले लेंगे हम, चार ले लेंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए अब इसको देख लेते हैं हम, ठीक है। फिर इसमें देखिए क्या हो जाएगा, इसमें या तो चार का आधा दो होगा या तो चार का दुगना आठ होगा, एक सौ पच्चीस। अब देखिए एक सौ पच्चीस में किसका बढ़ जाएगा, ग्यारह ग्यारह में एक सौ इक्कीस, ग्यारह का जाएगा, बारह बारह में एक सौ वाली ज़्यादा हो जाएगा, ग्यारह का बढ़ जाएगा, तो एक सौ पच्चीस का हमने ग्यारह लिख दिया, ठीक है। फिर एक सौ, अब आपको पता होगा कि ग्यारह में हम गुणा करते हैं, किससे गुणा करते हैं, बारह से। अगर हम बारह का गुणा कर दें ग्यारह बारह हम कितना आ जाएगा, एक सौ बत्तीस आ जाएगा। तो यही करते हैं ना हम, जैसे जो आता है वर्गमूल इसके नियर अबाउट, यानी एक सौ पच्चीस के पास पूर्ण वर्गमूल संख्या अगर देखा जाए तो क्या बन जाएगा, इसका ग्यारह बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो है ग्यारह में हम बारह से गुणा करेंगे, गुणा करने पर एक सौ बत्तीस आएगा। अब तुलना करेंगे एक सौ बत्तीस से छोटा है बड़ा है, तो आप देख रहे हैं एक सौ बत्तीस से ये छोटा है, जब एक सौ बत्तीस से छोटा है तो इसका छोटा वाला मान ले लेंगे, छोटा मान, छोटा वाला मान क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा, इसका वर्गमूल कितना आ जाएगा, एक सौ बारह आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये वर्गमूल ज्ञात करना हमने बताया आपको, ठीक है। तो मैक्सिमम और सारे क्वेश्चन पे आप प्रैक्टिस करिएगा अपने तरीके से, ठीक है दोस्तों। बाकी हमारे तरफ हमारे आ, हमने जो पूरी कोशिश की आपको, ठीक है, क्वेश्चन समझाने की, हमारे ख्याल सबको समझ में भी आ गया होगा दोस्तों, ठीक है। चलिए इसके बाद हम घनमूल पर चर्चा चर्चा करते हैं, यानी घनमूल बताते हैं घनमूल कैसे निकाला जाए, ठीक है दोस्तों। दोस्तों देखिए घनमूल के बारे में आइए देख लेते हैं, ठीक है। घनमूल कैसे ज्ञात करते हैं, वर्गमूल के बारे में तो आपने देख ही लिया, ठीक है। तो घनमूल में भी कुछ नियम हैं, पहले आप नियम जान लीजिए। घनमूल में क्वेश्चन लगा इसमें क्या क्या नियम है, कैसे हम घनमूल ज्ञात करेंगे, ठीक है। ये भी बिल्कुल ही ईजी तरीका है घनमूल भी ज्ञात करने का। इस वर्गमूल से अगर देखा जाए तो घनमूल काफ़ी आसान भी है, ठीक है। जबकि अगर आप बेसिक से लगाएंगे तो घनमूल बहुत ही लंबा प्रोसेस है, वर्गमूल थोड़ा आसान भी है बेसिक से। घनमूल में क्या होता है, तीन सेट बनाया जाएगा, आप गुणनखंड निकालेंगे, गुणनखंड निकालने के बाद तीन तीन जोड़ा बनाएंगे, तब जाके बाहर आएगा, घनमूल के अंदर से बाहर आ जाता आ जाता है, ठीक है। तो वहाँ पर जो है अगर बड़ी बड़ी संख्याएं दी गई हैं तो बहुत ही लंबा पड़ जाता है और टाइम ज़्यादा लग जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको बताया जाए जिससे कि कम समय में हम घनमूल को ज्ञात कर सकें। चलिए सबसे पहले आप देख लीजिए, जैसे यहाँ पर एक से लेकर दस तक की संख्याओं का घन लिखा गया है। ठीक है, एक का घन लिखा है एक, दो का घन आठ लिखा है, तीन का घन सत्ताईस, चार का घन चौंसठ, पाँच घन एक सौ पच्चीस, छः का घन दो सौ सोलह, सात घन तीन सौ तिरालीस, आठ घन पाँच सौ बारह, नौ का घन सात सौ उनतीस और दस घन एक हज़ार। ठीक है, हमने यहाँ पर घन क्यों लिखा है? ठीक, आपको ये बताने के लिए, जैसे हमने कि वर्गमूल में बताया था कि इकाई अंक के स्थान पर क्या है तो उसके वर्गमूल में क्या आता है, ये सब चीज़ें जो आपको बताया गया था। और एक चीज़ें भी बताया गया वर्गमूल में कि अगर इकाई के स्थान पर दो हो, तीन हो, सात हो, आठ हो तो पूर्ण वर्गमूल नहीं निकलता। ठीक है, तो यहाँ पर आप समझ लीजिए, जैसे अगर एक है तो आप जान लीजिए किसी भी संख्या के लास्ट में एक है और घनमूल निकालना है और ऐसी संख्या घनमूल निकालना है जिसका पूर्ण घन निकल जाता है। अगर लास्ट में एक है तो क्या आएगा, एक ही आएगा। देखिए एक है तो एक ही आएगा। और अगर चार है तो घनमूल निकाला जाए चौंसठ का, चार ही आएगा। अगर इकाई अंक पाँच है तो पाँच ही आता है, अगर छः है तो छः ही आता है, और अगर नौ है तो नौ ही आएगा, जीरो है तो जीरो ही आएगा। ठीक है, जबकि वर्गमूल में केवल पाँच है तो पाँच आता है, बाकी जीरो है तो जीरो आता है, बाकी और किसी में सेम नहीं आता है, जबकि इसमें कई संख्याओं में सेम ही आ जाता है। अब इसके अलावा देखिएगा, अगर किसी संख्या का इकाई अंक आठ है तो घनमूल निकालने पर दो आएगा, और अगर दो है तो क्या आएगा, आठ आएगा। ठीक, एक दूसरे के अपोजिट है, दो है तो आठ आएगा, आठ है तो दो आएगा, आठ है तो घनमूल में दो आएगा, अगर दो है तो आठ आएगा। इसे याद रखिएगा। इकाई अंक जैसे यही चीज़ जो वर्गमूल में नहीं निकलता, जिसका इकाई अंक दो और आठ हो तो वर्गमूल नहीं निकलता है, घनमूल में उसी पर ट्रिक है। अगर किसी भी संख्या का इकाई अंक दो है उसका पूर्ण घनमूल निकल सकता है तो निकालने पर दो है तो क्या लिखना पड़ेगा, इकाई के स्थान पे आठ लिखना पड़ेगा, और आठ है तो दो लिखना पड़ेगा। योग आठ प्लस दो दस, योग आठ दो दस होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, आठ दो दस होना चाहिए, ये ध्यान देने वाली चीज़ है। ठीक है, चलिए इसके अलावा देखिए अब, और अगर सात है तो तीन आएगा, और अगर तीन है तो सात आएगा घनमूल निकालने पर। यही दो चेंज होता है, दो और आठ ये चेंज होता है, आठ का दो होता है, दो का आठ होता है, और सात है तीन आएगा, तीन है तो क्या आएगा, सात आएगा। यानी अगर किसी संख्या का इकाई अंक तीन है तो सात, सात है तीन, लेकिन घनमूल निकलना चाहिए। ठीक, ऐसी संख्या के बारे में बात किया जा रहा है। तीन है तो सात आएगा, सात है तीन आएगा, योग सात प्लस तीन दस होना चाहिए। ठीक, इसका योगफल सात प्लस तीन दस होना चाहिए। देखिए याद रखने के लिए यहाँ पर भी आठ दो दस, ऐसे आठ दो दस, यहाँ पर भी दस बन रहा है, आठ दो दस, सात और तीन दस। ठीक है, दो है तो आठ, आठ है दो, तीन है तो सात, सात है तीन, योगफल दस होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर आप जैसे वर्गमूल में क्या था हमने बताया कि जिस संख्या का इकाई अंक दो हो, तीन हो, सात हो, आठ हो, पूर्ण वर्गमूल निकल नहीं निकलता है। लेकिन घनमूल में ऐसी कोई संख्या नहीं है जिसे आप देख के कह सके कि पूर्ण घनमूल नहीं निकलेगा।
ठीक है, क्योंकि आप देख रहे हैं घनमूल में आपको क्या मिला, एक भी मिल गया है निकल, एक भी है तो भी घनमूल निकल रहा है, दो भी है तो भी घनमूल निकलेगा, तीन है तब भी निकलेगा, चार है तब भी घनमूल निकलेगा, पाँच है तब भी निकलेगा, छः है तब भी निकलेगा, और सात है तब भी निकलेगा, आठ है तब भी निकलेगा, नौ है तब भी निकलेगा, और जीरो है तब भी निकलेगा। ठीक है, तो यानी आप देख करके नहीं कह सकते हैं कि घनमूल निकलेगा कि नहीं निकलेगा, बस शर्ते घनमूल निकल रहा हो तो उसके लिए ट्रिक आपको <clears throat> ये बताया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, चलिए आइए अब हम क्वेश्चन पे चलते हैं। ठीक, चलिए देखिए ये एक चीज़ और ध्यान दीजिए, घनमूल में वर्गमूल में हम दशमलव के बाद जोड़ा बनाते हैं, जबकि घनमूल में दशमलव के बाद दाहिनी तरफ से तीन सेट बनाया जाएगा, तीन डिजिट पहले ले लेंगे हम। ठीक है, ये इसमें करते हैं, तो यहाँ से हम तीन संख्या को ले लेते हैं। अब आपको पता है अगर इकाई अंक एक है, ठीक है, अभी हमने बताया अगर इकाई अंक एक है तो एक ही होगा। ठीक, देखिए इकाई अंक एक है तो एक ही होगा, केवल याद रखिएगा दो का आठ होता है, आठ का दो होता है, तीन का सात होता है, सात का तीन होता है, बाकी बात याद रखिए, बाकी डायरेक्ट लिख दिया जाएगा। ठीक, इसके बाद आप देखेंगे एक में किसका घन जाएगा, तो एक में किसका घन जाएगा, एक का घन जाएगा, इसका घनमूल कितना आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। एक में किसका घन जाएगा, एक का घन जाएगा। ठीक, इसके बाद फिर यहाँ पर हम पाँच है, पाँच का पाँच ही होता है। इसके बाद हमारे पास तीन बचेगा, तीन में किसका घन जाएगा, तीन में एक ही का घन जाएगा, दो का घन करेंगे आठ, ज़्यादा हो जाएगा, यानी आठ के पहले जितनी संख्याएं हैं सब में एक ही का घन जाएगा। ठीक, तो तीन में किसका घन जाएगा, एक का घन जाएगा, इसका घनमूल कितना आ जाएगा, पंद्रह आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें भी सात है। अब देखिए इकाई अंक सात आ गया, हमने बताया अगर सात है तो तीन होता है, सात है तो तीन होता है, तीन है तो सात होता है, सात है तो तीन हो जाएगा। और यहाँ में दो में किसका घन जाएगा, दो में एक का ही घन जाएगा, इसका घनमूल कितना आ जाएगा, तेरह आ जाएगा। इसमें देखिएगा तीन सेट बनाइएगा, आठ है तो क्या आएगा, दो आएगा, याद रखिएगा आठ है तो दो आएगा। ठीक, दो हो गया। एक में किसका घन जाएगा, एक का ही घन जाएगा। ठीक दोस्तों, चलिए इसमें देखिएगा तीन है तो क्या आएगा, सात आएगा, तीन है तो सात आएगा। ठीक है, तीन है तो सात हो जाएगा। चार में किसका घन जाएगा, एक का ही घन जाएगा, एक का घन जाएगा। ठीक है, क्योंकि आप गलती से दो मत लिखिएगा, दो का तो वर्ग चार होता है, घन दो का घन आठ हो जाएगा। ठीक है, दो नहीं लिख सकते हैं, एक का ही घन जाएगा, दो का घन आठ ज़्यादा हो जाएगा, चार में एक का ही घन जाएगा। ठीक है, ठीक दोस्तों, सत्रह हो जाएगा इसका घनमूल। चलिए इसको देखते हैं अब हम नौ। ठीक है, तो नौ का नौ ही होता है। देखिए अगर इकाई का स्थान पर नौ हो तो घनमूल में नौ ही आएगा, तो नौ का नौ ही हो जाएगा। इसके बाद छः में किसका घन जाएगा, छः में, में एक ही का जाएगा, दो का घन आठ हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, एक का ही घन जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देखिए तीन सेट बनाइएगा, पूरा तीन सेट लेके चलिएगा। तीन में क्या आएगा, सात आएगा। देखिए वहाँ लिखा है तीन का सात, सात का तीन होता है। ठीक है, एक सौ तीन में किसका जाएगा घन? एक सौ तीन में अगर घन की बात करें हम तो देखिए चार का घन चौंसठ, पाँच घन एक सौ पच्चीस, ज़्यादा हो जाएगा पाँच घन, पाँच घन एक सौ पच्चीस ज़्यादा हो जाएगा, चार का घन चौंसठ, किसका घन जाएगा? चार का जाएगा, यानी इसका घनमूल कितना जाएगा? सैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। चार का घन चौंसठ होगा, पाँच घन एक सौ पच्चीस ज़्यादा हो जाएगा, सैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। चलिए जैसे ये देखते हैं एक सौ तीन किस रेंज में आएगा, एक सौ तीन किस रेंज में आएगा, एक सौ तीन इधर तो जाएगा नहीं, यही इसी के रेंज में आएगा। लेकिन क्या आपको हर क्वेश्चन को, क्वेश्चन को सिंगल जानना है, स्वतंत्र रूप से जानिएगा, ये नहीं बार बार लिख करके कंपेयर करो, वो तो सिर्फ याद रखने के लिए हमने बता दिया, याद इतना रखना है बस, इतना आपको याद रखना, बाकी जान लीजिए जो संख्या होगा इकाई के स्थान पर वही हो जाता है, ठीक है दोस्तों। चलिए इसको देख लेते हैं, इसमें भी हम क्या करते हैं, छः है, छः का क्या लिखा जाएगा, छः का छः ही लिख दिया जाएगा, ठीक। इसमें आठ सौ चौरासी में किसका का, किसका घन जाएगा, देखिए अगर हम बात करें नौ का घन, नौ का घन कितना होता, होता है, सात सौ उनतीस होता है, देखिए नौ का घन सात सौ उनतीस होता है, तो किसके रेंज में रहेगा, दस का घन ज़्यादा हो जाएगा तो नौ के रेंज में रहेगा ही, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखा जाएगा, नौ रहे, नौ हो जाएगा, तो नाइन्टी सिक्स, इसका घनमूल कितना आ जाएगा, नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, क्योंकि नौ का घन सात सौ उनतीस होता है, और उससे ज़्यादा अगर दस करेंगे तो एक हज़ार ज़्यादा हो जाएगा, तो नौ का हो जाएगा, यानी नाइन्टी सिक्स हो जाएगा घनमूल। यहाँ पर देखिएगा सात, सात का क्या होता है बोलिए, सात का तीन होता है, पैंतीस में किसका घन जाएगा, ठीक, देखिए यहाँ पर दो का घन करेंगे आठ होगा, तीन का घन सत्ताईस, तीन का घन करेंगे सत्ताईस होगा, चार का घन चौंसठ ज़्यादा हो जाएगा, तीन का घन सत्ताईस, तीन होगा यहाँ पर। इसके बाद इसमें देखते हैं छः का क्या होता है, छः का तो छः ही होता है, ठीक है। एक सौ पचहत्तर में किसका घन जाएगा, पाँच का घन एक सौ पच्चीस, पाँच का घन एक सौ पच्चीस होता है, छः का घन दो सौ सोलह ज़्यादा हो जाएगा, छः का घन दो सौ सोलह ज़्यादा हो जाएगा, और पाँच घन एक सौ पच्चीस होता है, यानी पाँच आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। इसके अंदर ही रहना है पाँच, यानी इसका घनमूल कितना आ जाएगा, छप्पन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए इसको देखते हैं, एक, एक का तो एक ही होता है, ठीक है, एक का तो एक ही होता है, इसमें किसका घन जाएगा, पाँच सौ इकतीस, पाँच सौ इकतीस किस रेंज में आ रहा है, पाँच सौ इकतीस तो आठ का घन ज़्यादा हो, आठ का घन पाँच सौ बारह होता है, अगर आठ का घन करेंगे तो पाँच सौ बारह हो जाएगा, तो आठ का जाएगा, पाँच सौ इकतीस में आठ का घन पाँच सौ बारह होता है, अगर नौ का घन करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा सात सौ उनतीस, तो नौ का तो ज़्यादा हो जाएगा, यानी किसका जाएगा, आठ का घन जाएगा पाँच सौ बारह, इसमें आठ का घन जाएगा, यानी इसका घनमूल कितना हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए इसको देखते हैं, यहाँ पे पाँच का पाँच ही हो जाएगा, इसमें किसका घन जाएगा, ये किस रेंज में आएगा, आठ घन पाँच सौ बारह, आठ घन तो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक, सात घन तीन सौ तिरालीस, तो सात का आएगा इसके अंदर, आठ का ज़्यादा हो रहा है तो सात का जाएगा, सात का कितना होता है तीन सौ तिरालीस, यानी सात का जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा इसका घनमूल, सेवेंटी फाइव आ जाएगा। चलिए इसको देखते हैं, छः का तो छः ही होता है, इसमें किसका घन जाएगा, इसमें जाएगा चार का घन चौंसठ होता है, पाँच घन एक सौ पच्चीस ज़्यादा हो जाएगा, चार का घन जाएगा, ठीक।
यानी फोर्टी सिक्स हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इसमें क्या है, सात, सात में क्या होता है, इकाई अंक सात है तो आपको बताया गया सात का क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। ठीक, सात का तीन हो जाएगा। इसमें किसका घन जाएगा, इसमें जाएगा नौ का घन, क्योंकि दस का घन ज़्यादा हो जाएगा एक हज़ार, तो इसके रेंज इन दोनों के बीच में होना चाहिए, तो छोटा वाला पकड़ लीजिएगा, तो इसके बीच में पड़ रहा है, ठीक है, तो ये छोटा वाला लेंगे हम जिसके बीच में पड़ेगा, बड़ा वाला तो लेते नहीं है, बस यही देखते हैं किसके बीच में पड़ेगा, तो किसके बीच में पड़ेगा, इनके बीच में पड़ेगा, तो ये तो हो नहीं सकता, छोटा वाला मान ले लीजिएगा, तो किसका घन जाएगा, नौ का घन जाएगा। ठीक, नौ का घन सात सौ उनतीस हो जाएगा, दस का करेंगे ज़्यादा हो जाएगा, नौ का यानी इसका आ जाएगा घनमूल कितना, नाइन्टी थ्री, ये इसका घनमूल हो जाएगा। चलिए इसको देख लेते हैं, यहाँ पर नौ है तो नौ का तो नौ ही होता है, ठीक, वर्गमूल नहीं घनमूल चल रहा, ध्यान दीजिएगा आप लोग, घनमूल का नियम क्या है, अलग है, ठीक है। इसके बाद इसमें देखिए किसका जाएगा, फिर इसमें किसका जाएगा, नौ का ही जाएगा, नाइन्टी नाइन हो जाएगा इसका। नौ का क्यों जाएगा, क्योंकि दस का करेंगे ज़्यादा हो जाएगा, इससे दस का घन एक हज़ार ज़्यादा हो जाएगा, तो नौ पर ही जाएंगे हम, तो नौ का यानी सात सौ उनतीस, यानी यहाँ पर नौ हो जाएगा, ठीक है, नाइन्टी नाइन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, घनमूल हमारे ख्याल से सबको समझ में आ गया होगा। ठीक है दोस्तों, अगर किसी को कम समझ में आया होगा तो एक बार वीडियो दोबारा देख लीजिएगा, एक बार देखने के बाद बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, और यहीं पर हम इसको आज समाप्त कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, बाकी हम अगले वीडियो के साथ प्रस्तुत होंगे जिसमें कोई नया टॉपिक होगा। ठीक है, आप लोग वीडियो को अवश्य ही शेयर कर दें, ठीक है, और चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर दें, ठीक, जिससे कि इसके जो भी हमारे नए वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों।